Donner l'argent, il m'a dit viens mon gars, c'est ça pro. Un, deux, trois, c'est qui disent qui arrive. Il n'est pas sous, il n'est
ये देखो सब मेरे नीचे होके तेरे रातों से।
ओके सो गाइज अभी आप लोग जिस वाली लिरिक वीडियो को प्रीव्यू पे देख रहे हो गाइज अगर आप लोग भी कुछ इस टाइप की कपल्स लिरिक वीडियो को बनाना चाहते हो तो इस वाली वीडियो को आप लोग शुरू से लेके पूरा एंड तक देखना। इस वीडियो के अंदर गाइज मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर कैसे आप लोग कुछ इस टाइप की लिरिक वीडियो को बना सकते हो, वो भी काफी कम टाइम में। तो वीडियो में एंड तक जरूर से बने रहना। तो चलिए गाइज हम चलते हैं अपने फोन की स्क्रीन पर और अपनी वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। ओके सो गाइज जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो मैं आ चुका हूँ अपने फोन की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर आप लोगों को अपना कैपकट एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। अगर आपके पास कैपकट नहीं है तो आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पर। तो जैसे ही उस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अभी सिंपल से आपको यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा एंड यहाँ से आप लोगों को एक फोटो सेलेक्ट कर लेना होगा एंड यहाँ पर क्रिएटिव वीडियो पर क्लिक कर देना होगा, ठीक है। तो जैसे ही इतना करते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। अभी यहाँ पर नीचे आपको देख सकते हो एक रेटियो का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल से इस पर आप लोग क्लिक करना और यहाँ पर आपको काफी सारे साइज मिल जाएंगे, ठीक है। आप लोग जिस भी साइज पे अपनी वीडियो को क्रिएट करना चाहते हो वो साइज यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि यहाँ पर मैं ये थ्री बाई फोर वाला जो साइज है इस पे मैं स-, इस पे मैं वीडियो को बनाना चाहूंगा तो ये वाला मैं साइज सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ से ओके कर दूंगा। ओके करने के बाद अभी फोटो वाले लेयर पे क्लिक करेंगे एंड इस फोटो को कुछ इस तरीके से ऊपर की तरफ ले जाएंगे, कुछ ऐसे सेट कर देंगे, ठीक है। इतना जैसे ही हो जाता है गाइज, अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा इधर की तरफ आना है और यहाँ पर ओवरले पे क्लिक करना है, then यहाँ पर ऐड ओवरले पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ से गाइज आपको सेकंड फोटो ले लेना है। चाहो तो आप लोग कपल्स की भी फोटोज यूज कर सकते हो, ठीक है। और इस टाइप से फोटो को ऐड करना और इसको भी दोनों फिंगर्स की मदद से बड़ा कर देना और इसको भी नीचे लेकर जाना कुछ इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो। एंड कुछ इतना ले जाते हैं, यहाँ पर सेट कर देते हैं, बढ़िया तरीके से सेट कर देना, ठीक है, कुछ इस टाइप से। एंड सेट करने के बाद देख सकते हो बढ़िया तरीके से सेट हो चुका है। अभी गाइज इसकी जो साइज है, पूरा इसका जो लेंथ है, इसको खींच के जहां तक आप बनाना चाहते हो वीडियो वहां तक रख देना। जैसे कि मैं अभी 16 सेकंड तक रख देता हूं, बाकी अगर मेरे को बढ़ाना होगा, अगर जिस हिसाब से सॉन्ग होगा तो उस हिसाब से हम बाद में भी बढ़ा लेंगे, ठीक है। तो इसको भी मैं कुछ इस तरीके से बराबर सेट कर देता हूँ। एंड अब देखो कुछ इस, इस तरीके से आपका ये दिख-, देखने को मिलेगा, ठीक है। बढ़िया तरीके से यहाँ पर देख सकते हो सेट हो चुका है हमारा इमेज। तो अगर आपको भी कुछ इस टाइप से हाई क्वालिटी में अपनी इमेज को बनाना है तो आप लोग रेमिनी ऐप का सहारा ले सकते हो, ठीक है। वैसे आपको सभी लोगों को रेमिनी के बारे में तो पता ही होगा, बताने की जरूरत वैसे भी नहीं है, ठीक है। तो वहां से आप हाई क्वालिटी में अपने फोटो को कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो वहीं से मैंने इस, इस फोटो को हाई क्वालिटी में कन्वर्ट किया, इसलिए इतना ज़्यादा एच डी दिख रहा है, ठीक है। तो आप लोग वहां से कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पर आप लोग फोटो ऐड कर लेते हो गाइज, अब आपको क्या करना है कि सिंपल से इस एरो पे क्लिक कर देना है एंड फिर से ओवरले पे जाना है, ऐड ओवरले पे चले जाना है। एंड यहाँ पर अब ये वाला जो यहाँ पर देख रहे हो ये वाला इमेज आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम पर, तो डाउनलोड कर लेना। बट उससे पहले इस वीडियो को कंप्लीट देख लो, उसके बाद जाके आराम से डाउनलोड कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा, कभी भी जाके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है।
तो जैसे यहाँ पर आप इस इमेज को ऐड करते हो, अभी सिंपल से दोनों फिंगर्स की मदद से कुछ इस तरीके से इसको बड़ा कर देना, ठीक है, कुछ इस, इस तरीके से बड़ा करने के बाद आगे आना, कुछ इस तरीके से आगे आना, तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको एक मास्क का ऑप्शन, देख सकते हो, ठीक है। मास्क पे क्लिक कर देना। और जब भी गाइज आप लोग कैपकट एप्लीकेशन यूज करते हो तो वीपीएन जरूर से यूज करना। अगर वीपीएन यूज नहीं करोगे तो आपको ना ये सब फीचर्स नहीं मिलेंगे, मास्क वगैरह यूज नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो मास्क पे जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे। यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पे एक मिरर का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। तो सिंपली से गाइज आपको मिरर पे क्लिक कर देना है एंड मिरर पे क्लिक करने के बाद दोनों फिंगर्स की मदद से ना इसको हमको थोड़ा सा छोटा करना होगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड जैसे ही थोड़ा छोटा कर लेते हो, अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर एक एरो दिख रहा होगा व्हाइट कलर का, तो इस एरो को पकड़ के ना गाइज हल्का सा आप लोग इसको नीचे की तरफ खींचना कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा फेड वाला यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, आपको फेड सा थोड़ा देखने को मिलेगा। अभी आपको इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसको बढ़िया तरीके से यहाँ पर सेट कर देते कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड बाहर से अगर नॉइज आ रही हो तो आप लोग इसको इग्नोर करना, because बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ चल रही है बाहर, ठीक है। तो जैसे इतना कर लेते हो, देख सकते हो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा अभी आपको। अभी इस पर क्लिक करना है और इसको, इसका जो लेंथ है इसको भी पकड़ के कुछ इस तरीके से पूरा वीडियो के मतलब जहां तक आपने रखा है इसका लेंथ वहां तक रख देना, ठीक है। तो अब यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो लिरिक्स लिखने का यहाँ पर जो स्पेस था वो हमको मिल चुका है, ठीक है। अब जैसे इतना कर लेते हो गाइज, अब आपको क्या करना है कि सिंपल सी इस एरो पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऐड ऑडियो पर चले जाना है और यहाँ पर एक्सट्रैक्टेड पर क्लिक कर देंगे। और इतना जैसे ही करते हैं गाइज, यहाँ पर जो वीडियो को आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा है उस वीडियो को मैं दे दूंगा टेलीग्राम पर, तो डाउनलोड कर लेना उस वीडियो को और यहाँ पर सिलेक्ट करके सिंपल से यहाँ इंपोर्ट साउंड ओनली पर क्लिक कर देना, ठीक है। तो उस वीडियो का जो सॉन्ग है वो एक्सट्रैक्ट होकर यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि देख सकते हो, ठीक है। कुछ इस तरीके से क्या है आपकी जरूरी सूचना, पता नहीं क्या आ गया, हटाओ इसको, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर म्यूजिक आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस टाइप से, तो इतना हो जाता है से ही देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, जहां तक हमारा म्यूजिक है वहां तक हम अपने फोटोज को रखेंगे, ठीक है। बाकी का जो फोटो है कुछ इस तरीके से ट्रिम करेंगे, बोले तो स्प्लिट करेंगे और डिलीट कर देंगे, ठीक है। एंड इस एरो पे क्लिक करेंगे, अब इधर की तरफ जाएंगे, यहाँ पे क्लिक कर देंगे, आप फिर से एंड में आएंगे और अपने फोटो पे क्लिक करेंगे जो छोटा है, एंड इस पे क्लिक करेंगे स्प्लिट, एंड नीचे वाले पे भी क्लिक करेंगे स्प्लिट, और इन दोनों को डिलीट कर देंगे, ठीक है। कुछ इस टाइप से ये देख सकते हो, ठीक है, देख सकते हो डिलीट हो गया। अभी इस एरो पे क्लिक कर देंगे, अब देख सकते हो बढ़िया तरीके से यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। अब गाइज हमारा जो लिरिक्स लिखने का प्रक्रिया है वो हम स्टार्ट करते हैं। वो कैसे लिखना है, इसके लिए आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पर ऐड टेक्स्ट पर जाना है। बट लिरिक्स लिखने से पहले एक चीज मैं भूल गया गाइज, सॉरी सॉरी सॉरी। तो यहाँ पर इस एरो पे क्लिक करते हैं। अभी हम ना बीट लगाएंगे गाइज, तब ना हम लिरिक्स लिखेंगे। यार मैं भी क्या बताया जा रहा हूँ आपको आज। हाँ, तो लिरिक्स कितने कितने सेकंड पे लगाना है वो देख लो। तो जो पहला सेकंड आपको यहाँ पर से देखना है, ठीक है गाइज, यहाँ पर देख सकते हो। तो सेकंड आपको जो सेकंड मैं बताने वाला हूँ वो कहीं पर आप लोग नोट करके रख लेना, ताकि आप लोगों को बाद में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो अभी हम फर्स्ट फोटो पे, सॉरी फर्स्ट फोटो पे नहीं, फर्स्ट बार हम लेयर पे क्लिक करते हैं अपने म्यूजिक वाले पे, और जो फर्स्ट वाला बीट है उसको हम लगाएंगे कितने में, एक सेकंड में, ठीक है। तो यहाँ पर हम आते हैं राइट यहाँ पर वन सेकंड में, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये देख सकते हो, यहाँ पर आएंगे और थोड़ा सा आगे जाएंगे, बीट पे क्लिक करेंगे, ऐड बीट कर देंगे, then done कर देंगे। अगला जो बीट है वो है हमारा दो सेकंड में, तो दो सेकंड में आते हैं, बीट पे क्लिक करेंगे, ऐड बीट करेंगे, then done. अगला जो बीट है वो है हमारा राइट चार सेकंड में, तो चार सेकंड में आते हैं कुछ इस तरीके से, बीट पे क्लिक करेंगे, ऐड बीट, then done. अगला जो है वो है हमारा राइट छः सेकंड में, तो छः सेकंड में जाते हैं, बीट पे क्लिक करेंगे, ऐड बीट, then done. अगला जो बीट है वो है हमारा सात सेकंड में, तो राइट सात सेकंड में जाते हैं गाइज एंड बीट पे क्लिक करेंगे, ऐड बीट कर देंगे, then done कर देंगे। एंड इसके आगे वाला जो बीट है गाइज हमने आठ सेकंड में लगा दिया भाई, सात सेकंड के जगह, इसको मैं हटाता हूँ, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे रहेगा हमारा सात सेकंड वाला बीट यहाँ पे। अब अगला जो बीट है वो है हमारा राइट आठ सेकंड में, तो आठ सेकंड में आते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। और आठ में नहीं भाई, सात में ही रहेगा, मैं क्या बोले जा रहा हूँ भाई। यहाँ पे सात सेकंड में हमने लगा दिया, ठीक है। ये यहाँ पर जो बीट है ना इसको हटा देंगे कुछ इस तरीके से और राइट यहाँ पर सात सेकंड पे लगाएंगे। एंड इसके आगे जो है वो है हमारा राइट नौ सेकंड पे बीट, ठीक है, नौ सेकंड पे लगाएंगे। और जो लास्ट वाला बीट रहता है गाइज वो है हमारा राइट ग्यारह सेकंड में, ठीक है। तो ग्यारह सेकंड में आएंगे, बीट पे क्लिक करेंगे, ऐड बीट करेंगे एंड ओके कर देंगे, ठीक है। अब जैसे इतना हो जाता है देख सकते हो बीट हमने यहाँ पर लगा लिया है, ठीक है। गाइज अगर आप लोग अदर सॉन्ग पर वीडियो बनाते हो ना तो उस पर आप लोग म्यूजिक को सुन के बीट लगा लेना, ठीक है। बाकी अगर आप लोग ये वाले सॉन्ग पर वीडियो बनाते हो तो सेम बीट लगाना जो यहाँ पर मैंने बताया है आपको, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, इस एरो पे क्लिक कर देना। अब आपको जाना है टेक्स्ट पर, अब जाना है आपको ऐड टेक्स्ट पर, ठीक है। अब आपको कैसे लिरिक्स लिखना है इसके लिए आपको क्या करना होगा, चलो सबसे पहले हम अपना लिरिक लिखते हैं, कुछ इस तरीके से लिरिक लिख लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग भी कुछ इस तरीके से लिरिक लिखना, यहाँ पर देख सकते हो ये कुछ इस टाइप से, ठीक है। मैंने लिरिक्स लिख लिया है। लिरिक्स लिखने के बाद गाइज अभी आपको फॉन्ट पे जाना है। फॉन्ट पर जाने के बाद अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको हीली, हीलियम नाम का एक फॉन्ट मिलेगा, सेकंड नंबर पे मिल जाएगा, हीली, हीलियम नाम है, हीलियम, ठीक है, हीलियम सेकंड नंबर पे देखो, ठीक है। इस पे क्लिक करना और इसको छोटा करना कुछ इस तरीके से, ठीक है, थोड़ा सा छोटा करना और इसको यहाँ पे सेंटर में सेट कर देते हैं, ठीक है। स्टाइल पर आएंगे, यहाँ पर शैडो पर जाएंगे, शैडो पर जाने के बाद ब्लैक कलर सेलेक्ट करेंगे, थोड़ा सा ऊपर आएंगे, ब्लर को कम करेंगे, डिस्टेंस को भी हल्का कम कर देते हैं, कुछ इतना सही है, ठीक है। एनिमेशन पर जाएंगे एंड एनिमेशन पर जाने के बाद गाइज यहाँ पर थोड़ा लोडिंग लेता है और यहाँ पर फेड इन वाला जो एनिमेशन है वो देके इसको जीरो पॉइंट फाइव सेकंड रखेंगे एंड इसको ओके कर देंगे, ठीक है। अब इसकी जो लेंथ है, अब इनको ना जो हमने बीट लगाया है उन बीट के हिसाब से ही रखना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये देख सकते हो इस इतना बीट तक रखा। अब इस पर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे कॉपी पे क्लिक कर देंगे, इसको पकड़ के यहाँ पर लेके आएंगे, ठीक है, कुछ इस टाइप से देख सकते हो सेट हो गया। अब इसका जो आगे का है इसको हम बीट तक रखेंगे। अब फिर से हम एडिट पर जाएंगे और एडिट पर जाने के बाद अब हम क्या करते हैं, इसको पूरा कट करते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड यहाँ पर आगे का जो लाइन है वो लिखेंगे हम कुछ इस तरीके से, बना ठीक है, बैठा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से लिखते हैं हम, बैठा, कुछ इस तरीके से बैठा, ये हो गया, ठीक है। एंड इसको ओके करते हैं। तो यहाँ पर देखो अगर मैं दिखाऊं प्ले करके तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से लिरिक जो है वो हमारा लिखा चुका है, ठीक है। एंड फिर से इस पर क्लिक करना है एंड फिर से आपको कुछ इस तरीके से कॉपी करना है, फिर से इधर की तरफ ले जाना है और बस इसी तरीके से आपको अपना जो लिरिक्स है एडिट पर जा जाके लिखते जाना है। म्यूजिक को सुन सुन के आप लोग बीट, सॉरी बीट नहीं, मतलब अपना जो लिरिक्स है, सॉन्ग है, उसको लिख लेना, ठीक है। तो मैं इसको लिख लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हो गाइज मैंने जो अपना लिरिक्स लिख लिया है, ये देख सकते हो, ठीक है। अभी गाइज आपको जो यहाँ पर बीच में जो आ, हमने इमेज को जो उसमें वो किया था, क्या बोलते हैं, मास्क लगाया था, उसका कलर चेंज लग रहा होगा। मैंने क्या किया है कि यहाँ पर मैं आपको अगर दिखाऊं तो यहाँ एडजस्ट पे आके ना इसका सेचुरेशन जो है इसको माइनस जीरो कर देना, ठीक है। ये देख सकते हो माइनस सेचुरेशन जीरो कर देना, ठीक है। तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब जो हमारा लिरिक्स है वो लिखा चुका है, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देखो कुछ इस टाइप से आपकी जो ये वाली लिरिक वीडियो है यहाँ पर बन जाएगी, ठीक है। तो इसी तरीके से गाइज आप लोग भी कुछ इस टाइप की लिरिक वीडियो को बना सकते हो काफ़ी कम टाइम में। एंड अगर आपको इस टाइप की लिरिक वीडियो में कोई भी एडिट करने में दिक्कत या कोई भी परेशानी आती है तो आप लोग बिंदास कॉमेंट करो, आपके कॉमेंट का रिप्लाई आपको समय पर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारी वीडियो एडिटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है, जैसा आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा सेम वैसा ही बन गया है। I know आपको म्यूजिक सुनाई नहीं दिया होगा बिकॉज कॉपीराइट की वजह से मैंने म्यूजिक को बंद कर रखा है, ठीक है। अगर आप इस वीडियो को अगर म्यूजिक के साथ देखना चाहते हो तो आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पर, टेलीग्राम लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, तो जाओ भाई चेक करो, वहाँ पर आपको सारे मटीरियल्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब इस वीडियो को एचडी में सेव करने के लिए इस पर क्लिक करना, ten eighty P thirty F P S and इस एरो पे क्लिक कर देना। तो ये जो वीडियो है गाइज आपकी गैलरी के अंदर सेव होना स्टार्ट हो जाएगी। तो कैसी लगी वीडियो मेरे को कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करना। बाकी गाइज हम मिलते हैं किसी ऐसी कमाल की इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गाइज जय हिंद जय भारत।